तो आज हम English के छोटे छोटे वाक्यांस देखेंगे जिसको हम English में phrases भी कहते हैं तो आज हम phrases के कुछ word देखेंगे जो हम daily life में हमेशा बोलते हैं यह मुश्किल साब को दो से तीन word का होगा और आपको सुनते ही याद हो जाएगा अगर आप इन words का use करते हैं अपने English speaking के दोरा तो आपके जो English speaking है वो बहुत अच्छी हो जाएगी या आप चाहे तो अगर आप English नहीं भी बोलते हैं कभी फिर भी आप इन words को आप हिंदी बोलते वक्त भी कभी भी आप use कर सकते हैं अपने daily life के बातचीत में आएगे देखते हैं इन सारे words को मैं अभी आ रहा हूँ Just coming Just coming बहुत अच्छा Very well Very well अच्छी बात है Fine या Very good Fine या Very good अच्छी बात को हम fine भी कह सकते हैं या फिर very good भी कह सकते हैं जैसी आपकी मर्जी As you like या As you please As you like या As you please और कुछ Anything else Anything else बस रहने दो That's enough That's enough इस सम्मान के लिए धन्यवाद Thanks for this honor Thanks for this honor अच्छा Okay Okay क्यों नहीं Why not Why not थोरा सा भी नहीं Not a bit Not a bit ध्यान रखना Take care Take care कल मिलेंगे See you tomorrow See you tomorrow Haan जरूर Yes by all means Yes by all means बहुत है That is too much That is too much Haan sir Yes sir Yes sir नहीं कभी नहीं No Not at all No Not at all कोई बात नहीं Never mind Never mind या Doesn't matter Doesn't matter और कुछ नहीं Nothing else Nothing else कोई खास बात नहीं Nothing special Nothing special आईए Welcome Welcome भरोसा रखे Rest assured Rest assured बहुत दिन से देखा नहीं Long time no see Long time no see अच्छा चलते हैं Goodbye इसको इंगलिस में भी हम बोलेंगे Goodbye आप इसको हिंदे में Goodbye बोल सकते हैं या अच्छा चलते भी बोल सकते हैं अच्छा चलते हैं तो Goodbye आपको भी विदा Bye-bye Bye-bye जरा सा भी नहीं Not the least Not the least तो guys ये थी आज का मैरे sentences कैसे लिए sentences हमें comment section में जरूर बताएं और अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और इसे तरह के और वी वीडियो पाने के लिए हमारे sentences को सब्सक्राइब जरूर करें तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद